सभी को नमस्कार। career first channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा आप जानते ही हैं, परीक्षा शुरू होने में 2 दिन शेष है। तो सबसे ज़रूरी बात यह है कि जिनका स्किल पहले दिन होना है, अर्थात 28 तारीख को जिनका टेस्ट है, तो आशा है कि आप सब अपनी तैयारी के शिखर पर पहुंच चुके हैं। जिनमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी है, अब 1 या 2 दिन का समय बचा है। आप केवल अपनी गलतियों पर नज़र रख सकते हैं और कुछ ऐसी आउटलाइंस होती हैं जिनमें प्रैक्टिस के बाद भी आपको कंफ्यूजन रहता है, तो उन पे थोड़ा सा नज़र बना के रखें। और साथ ही साथ अपनी टाइपिंग भी, क्योंकि टाइपिंग में भी आपको मार्क्स मिलने हैं। आपका प्रयास रहना चाहिए फुल आउट ऑफ फुल 25 marks आपका आना ही चाहिए। और किसी भी तरह की घबराने की या अतिरिक्त अब कुछ प्रयास करने की आवश्यकता मुझे नहीं लगती है, क्योंकि 2 दिन में अब आप कुछ खास कर भी नहीं सकते। तो हमारे चैनल के मैटर्स आप अधिक से अधिक बार लिखें। इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। इनका चयन जिस सोर्स से किया जा रहा है बहुत ही ऑथेंटिक, और वहाँ से कई सारे निबंध पीसीएस के परीक्षाओं में भी देखने को मिलते हैं। तो एक बात आपको और बताना है कि परीक्षा सेंटर पर आप सब समय का ध्यान रखें, जैसा कि एडमिट कार्ड में लिखा भी है, समय से पहुँचें। उसके साथ साथ कॉपी आपको वहाँ प्रोवाइड की जाएगी शॉर्ट हैंड लिखने के लिए। अपनी पेंसिल या पेन आप जैसे लिखते हो अपने साथ लेके जाएं। एडमिट कार्ड पे लिखी हुई सारी बातों का पालन करें। 2 फोटो और अटेंडेंस सीट में भी एक फ़ोटो चस्पा करके आपको ले जाना है। बाकी चीज़ें आपको खुद ही पता है, अधिक कुछ कहना नहीं है। तो जितना भी 2 दिन बचा है, अब आपकी पिछली 6 से 8 महीनों की मेहनत का परिणाम लेने का फल आया है। मैं भगवान से आपके लिए प्रार्थना करूंगा, सच्चे मन से आप सब सेलेक्ट हों और हमें भी मिठाई खिलाएं। हमारी दुआएं, आपकी मेहनत, इन दोनों का बेजोड़ साथ है। और आप ये विश्वास रखिए कि ज़रूर से ज़रूर सफलता मिलेगी। जिनकी गलतियां ज़्यादा भी हो रही हैं उनको भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। भगवान ने सबके लिए कुछ ना कुछ बेहतर तय करके रखा है। अपना पूरा प्रयास करिए। अलग से अब आपके पास कुछ भी करने का समय नहीं बचा है। किसी वीडियो, किसी भ्रामक चीज़ के संपर्क में आने से बचें, गुमराह होने से बचें और अब आंख बंद करके अपनी परीक्षा दें। भगवान पे विश्वास करें, माता पिता का आशीर्वाद लें। इसके साथ ही साथ इस चैनल और हमारी टीम की तरफ से भी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए आज का डिक्टेशन शुरू करते हैं। बहुत ही अच्छा मैटर है, ध्यानपूर्वक लिखिएगा। Ready, start.
मान्यवर, आज़ादी के बाद यह जरूरी था कि सरकारी नीतियों एवं विकास कार्यक्रम को आम आदमी तक पहुंचाया जाए और समाचार पत्रों ने इस कार्य को बखूबी अंजाम दिया। वहीं सरकारी प्रयासों के फलस्वरूप साक्षरता के तथा आधुनिकीकरण की प्रक्रिया के साथ साथ समाचार पत्रों की संख्या और उनके प्रसार में भी तेजी से विस्तार हुआ और आज तो हम संचार क्रांति के युग में जी रहे हैं, जहां न सिर्फ संचार के अनेक माध्यम हैं बल्कि सबसे पहले सूचना प्रसारित करने की होड़ मची है। महोदय, सूचना और विचारों के प्रचार प्रसार के लिए रेडियो और टेलीविज़न का महत्व बढ़ता जा रहा है। रेडियो का विशेष महत्व यह है कि निरक्षर व्यक्ति भी बिना किसी प्रकार की सहायता के सूचनाएं प्राप्त कर सकता है। ग्रामीण अंचलों में जहां समाचार पत्र आसानी से नहीं पहुंचते, वहां रेडियो से ही अधिकांश जानकारियां मिल जाती हैं। समाचार पत्र 24 घंटे में एक बार ही छपते हैं और इन्हें लोगों के घरों तक पहुंचाने के लिए हाकरों की मदद लेनी पड़ती है, किंतु रेडियो और दूरदर्शन से पल पल का समाचार जनता तक पहुंचता है। केबल के माध्यम से टेलीविज़न के पर्दे पर कई समाचार चैनलों द्वारा प्रसारित समाचार या घटनाक्रम को सजीव चित्रण के रूप में देखा जा सकता है। इन समाचार माध्यमों के महत्व को देखते हुए यह प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि जनता की उनसे क्या अपेक्षाएं हैं। महोदय, लोकतंत्र में समाचार माध्यमों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्राप्त है। उनके द्वारा प्रकाशित अथवा प्रसारित और उस पर की गई टीका टिप्पणियों पर किसी प्रकार की रोक नहीं लगाई जाती। अतः समाचार पत्रों से अपेक्षा की जाती है कि उन्हें मर्यादित आचरण करना चाहिए। उन्हें किसी प्रकार की अफवाह की तह तक जाना चाहिए जिससे सत्य को प्रकाश में लाया जा सके। भारत जैसे देश में अफवाहों के माध्यम से सांप्रदायिक दंगे तक फैला दिए जाते हैं। तोड़फोड़ की कार्रवाई कर सरकारी और निजी संपत्ति को क्षति पहुंचाई जाती है और कभी-कभी सत्ता परिवर्तन में भी सफलता प्राप्त की जाती है। उत्तेजनात्मक समाचारों से समाचार पत्र की बिक्री बढ़ती है, किंतु इसका कोई दीर्घकालिक लाभ नहीं मिलता। इससे जनता तुरंत तो भ्रमित होती है, किंतु बाद में सत्य का प्रकटीकरण होने पर उस समाचार पत्र की साख भी प्रभावित होती है। प्रायः यह देखा जाता है कि दोषी कोई और होता है, किंतु प्रारंभ में किसी निर्दोष को बलि का बकरा बना दिया जाता है। मीडिया द्वारा दिए गए समाचार के आधार पर क्रोधित जनता उस निर्दोष व्यक्ति के साथ ऐसा दुर्व्यवहार कर डालती है जिसकी क्षतिपूर्ति बाद में भी नहीं हो पाती। समाप्त।